नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है Knowledge in Hindi अगर आप भी वाट्सेप पर आईडी बना रहे हो आप नईव आईडी बना रहे हो या आप अपने पुरानी आईडी लॉगिन कर रहे हो आपको देखने को मिल रहा है WhatsApp Service Status Unavailable तो ये क्यों आ रहा है इसका हम ठीक कैसे कर सकते हैं आईए जानते हैं इसके आने की तीन चार वज़ा होती है जिसे आप आसानी से ठीक कर सकते हो और आपको ये दिक्कत दुबारा देखने को नहीं मिलेगी सबसे पहले आप अपना फोन का नेट चेक करिए हो सकता है आपके फोन में नेट बंद हो और ये भी हो सकता है कि आपका जो नेट है वो खतम हो गया हो सायद आपको जो 1GB या 2GB डेली मिलता है वो खतम हो गया हो अगर आपकी दिकत फिर भी ठीक नहीं होती है, तो आप अगला तरीका follow करें, आपको जाना है अपने phone के play store में, play store में जाईए, आप यहाँ search करिये whatsapp, whatsapp यहाँ search करें, simple, ज्यादा कुछ नहीं करना है, whatsapp search करें, आपको यहाँ पर इसे एक बार अनिस्टॉल करके दोवारा इंस्टॉल कर लेना है यानि इसको डिलेट कर दीजिए और फिर दोवारा इंस्टॉल कर लेजिए इसके बाद आपकी दिक्कट ठीक हो जाएगी और आपका जो WhatsApp है उस पर ID बन जाएगी अगर आपकी ID फिर भी नहीं बनती है तो एक लाश तरीका है तो एक और तरीका है आपको फोन के सैटिंग में जाना है आपको मिलेगा यहाँ पर Apps इस पर टाच करें आपको मिलेगा Manage Apps इस पर आईए यहाँ पर आपको मिलेगा सबसे लाश्ट में WhatsApp तो सारे अप्लिकेशन आपके आ जाएंगे WhatsApp पे आएए यहाँ पर WhatsApp को ढूढ़िए तो यह रहा WhatsApp इस पर टाच करें आपको मिलेगा यहाँ पर Clear Data इस पर टाच करें Clear All Data कर दीजिए अगर आपको Clear Data यहाँ नहीं मिलता है तो आपको मिलेगा Storage के अंदर तो Storage ढूढ़ दीजिए नीची की तरफ Storage होगा यह उपर की तरफ ढूढ़ दीजिए इसके लावा हो सकता है कि अभी WhatsApp का Server डाउन हो उसके वज़े से आपका जो यह दिक्कत है आ रही है तो आपको अपने फोन में थोड़ा सा वेट करना है आपको थोड़ी देरे बाद WhatsApp चलाना है आपकी दिक्कत ठीक हो जाएगी 100% सायद आप समझ गए होंगे वीडियो पसंद आई है लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें